हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik. आज आपको ca foundation registration का पूरा प्रोसेस करके दिखाऊंगा ताकि ca foundation के रजिस्ट्रेशन में आपको कभी भी कोई भी दिक्कत ना आए। पहली बात नोट कर लो, जिस बच्चे ने 10वीं क्लास पास कर ली है वो ca foundation के लिए रजिस्टर कराने के लिए एलिजिबल है, लेकिन जब तक वो 12वीं क्लास के पेपर नहीं दे देता तब तक वो ca foundation के पेपर में नहीं बैठ सकता। तो it is better कि जब तुम 12वीं क्लास में पेपर दे रहे हो तब ca foundation का रजिस्ट्रेशन कराओ। और रजिस्ट्रेशन जब तुम करा लोगे तो पूरे प्रोसेस क्या होता है, किस किस डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है, ईच एंड एवरीथिंग क्लियर कर रहा हूं आपको। आप जरा ध्यान से देखेंगे। मैं आपको दोस्तों सबसे पहले बता रहा हूं कि जब आप रजिस्टर कराओगे तो ये चीजें आपके पास होनी बहुत जरूरी है। 10वीं क्लास और 12वीं क्लास का आपके पास मार्कशीट और एडमिट कार्ड होना जरूरी है। अगर आपने रिजल्ट नहीं लिया है तो, मतलब काफी बच्चे 10वीं क्लास के हो सकते हैं जिन्होंने पेपर दिया है वो भी रजिस्टर कराना चाहते हैं, या 12वीं क्लास के जिन्होंने पेपर नहीं दिया है अभी लेकिन एडमिट कार्ड उनके पास आ गया, तो वो बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास आपकी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होनी चाहिए, आपका अपना फोन नंबर होना चाहिए, मम्मी पापा का मत देना। और कहीं साइबर कैफे पे अगर तुम रजिस्ट्रेशन कराने चले जाओ तो उनसे बोलना कि भैया मेरा ही नंबर लिखो क्योंकि मेरे को सीए करनी है, मेरे पास ही रेलेवेंट जरूरी मैसेजेस आने जरूरी हैं। और आपकी अपनी ईमेल आईडी होनी चाहिए। और अगर आप ये रजिस्टर कर रहे हो ना तो प्लीज मोबाइल फोन से मत करना, बहुत झंझट आते हैं। कंप्यूटर या लैपटॉप से, मतलब जो आपका डेस्कटॉप है उससे करना इसको, तो थोड़ी आसानी होगी, ठीक है। और मेन बात, ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स है आपके पास या तो जेपीजी या जेपीईजी या पीडीएफ फॉर्मेट में होने चाहिए। फोटो खींच के ऐसे ही रख लोगे तो नहीं चलेगा, चेक कर लेना कि कौन से फॉर्मेट में है। और इनका साइज लेस देन 1 एमबी होगा तभी ये अपलोड होंगे। जहां पर जरूरत पड़ेगी वहां पर अपलोड करने हैं। और बड़ी बात बताता हूं कहां जरूरत पड़ेगी सब बताऊंगा। फोटो की फोटो जब तुम अपलोड करोगे तो ध्यान रखना, रजिस्ट्रेशन जब तुम करोगे तब इस वीडियो को मत देखना, उससे पहले देखना ताकि तुम्हारे पास रेलेवेंट चीजें हों। फोटो होनी चाहिए तुम्हारे पास व्हाइट बैकग्राउंड में। जब तुम फोटो खिंचवाओगे तो फोटोग्राफर को बोल देना भैया पीछे बैकग्राउंड व्हाइट रखें, और फोटो ब्लैक एंड व्हाइट हो या कलर हो चल जाएगी, बस उसमें तुम्हारा 80% फेस शो होना चाहिए। फोटो का साइज ये होना चाहिए, फोटो वाले भैया को बोल देना, वो समझ जाएंगे कि इस साइज में फोटो खींचनी चाहिए। और ध्यान रखना फोटो की पीडीएफ मत बनाना, फोटो सिर्फ जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में चलेगी। एक ऐसा स्टेप भी आएगा जब आपको अपने सिग्नेचर अपलोड करने होंगे। तो दोस्तों सिग्नेचर जब आपको अपलोड करने होंगे तो आप ध्यान रखना, आप व्हाइट पेज पे ब्लैक बॉल पेन से साइन करेंगे और जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में ही सिग्नेचर को बनाएंगे, यानी पीडीएफ इसकी भी नहीं चलेगी। आप 10 से 20 केबी के बीच में इसका साइज रखोगे। 10 से 20 केबी में कैसे साइज होता है, गूगल पे उसका कन्वर्टर मिल जाता है, आसानी से फोटो खींच के आप उसको उसमें कन्वर्ट कर सकते हो। तो अब शुरू करते हैं दोस्तों। ये रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं, ओके रिपोर्ट है, हर एक चीज।
फिर चलते हैं आपके पास कि हाँ भाई रजिस्ट्रेशन कैसे होता है और क्या-क्या परेशानी या प्रॉब्लम्स बच्चों को फेस करनी पड़ती है वो बताऊंगा। बुक्स का भी बताऊंगा। अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर कर चुके हो ना तो आपके पास अगर बुक डिलीवर नहीं हुई है, सब चीजें यहां पर क्रिस्टल क्लियर करूंगा। रॉ चलते हैं बिल्कुल ही। देखो दोस्तों, सबसे पहले गूगल पे आ जाऊंगा। गूगल पे मैं टाइप करूंगा ca foundation registration, इतना खुल गया, एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन का फॉर्म खुल जाएगा और आपके सामने एक ऐसा फॉर्म आ जाएगा। भैया देख लो, देख लो जी, देख लो, देख लो। International mobile number will get OTP on email ID, यानी इंटरनेशनल फोन नंबर डालोगे तो तुम्हारे पास ओटीपी नहीं आएगा, सीधा मेल पे आएगा। आपने अपनी इंफॉर्मेशन यहां भर दी है, भर दी है क्या? मैं तुम्हारे सामने ही भर रहा हूं। सैल्यूटेशन दे लो, मिस्टर हो मिसेज हो, जैसे मर्जी लिख दो। आप अपने यहां लिख रहे हैं, नाम लिख दिया जी, आगे बढ़ रहे हैं, मेल है, ओके रिपोर्ट है। डेट ऑफ बर्थ देख लो, डेट ऑफ बर्थ में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। आप कहोगे सर ईयर तो मेरा मिल नहीं रहा, तो उस पर क्लिक कर देना, फिर ईयर से वापस पहुंच जाना। मैं यहां पर आपका ईयर कुछ भी कर देता हूं, क्या फर्क पड़ रहा है, 2000 अच्छा लग रहा है मुझे, 2000 कर दिया, चलो बहुत बढ़िया। जनवरी कर दिया और 1 जनवरी कर दिया, चलो जी हो गया काम। ईमेल एड्रेस आप यहां पर डालोगे, मैं डाल देता हूं भैया। लो जी, सबका अपना अपना ईमेल एड्रेस होता है, मेरा थोड़ा प्राइवेट है तो तुम्हें बिल्कुल ही रॉ करके दिखा रहा हूं, किसी और बच्चे का नहीं करके दिखा रहा, अपना ही करके दिखा रहा हूं। राज्य ईमेल एड्रेस, हम्म, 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 लो जी, आपने देख भी लिया होगा ईमेल एड्रेस, चलो कोई बात नहीं। फिर इसको कंफर्म करना होगा, कॉपी पेस्ट नहीं होगा, आपको दोबारा ही टाइप करना होगा। दोबारा टाइप कर देते हैं, चलो जी ये कर दिया राज्य, चलो जी मैंने लिख दिया ये ओके रिपोर्ट रिपीट हो गया। अब दोस्तों इसको मैंने यहां से हटाया। अब लिखो कंट्री कोड, कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हो भैया, इंडिया से करते हैं, इंडिया लिख दिया यहां पर। मोबाइल फोन नंबर आप अपना डालोगे यहां पर, तो मैं डाल देता हूं, चलो जी ओके रिपोर्ट डाल दिया। कंफर्म करोगे कंट्री कोड तो ये रिपीट मत कर देना, सिर्फ इंडिया के हो तो 91 लिख के खल्ली बल्ली। दोबारा फोन नंबर अपना रिपीट करो यहां पर, मैं कर देता हूं भाई, कर दिया। आगे चलो, please select country name, country name भी सेलेक्ट कर लो। इंडिया नीचे नहीं मिलेगा आपको, इंडिया टॉप पे मिलेगा, ठीक है। नेशनैलिटी इंडियन आ गई, सब कुछ ऑल सॉर्टेड। जनरेट कर दो ओटीपी। जब तुम ओटीपी जनरेट करोगे तो यहां पर ओके कर देना, लेकिन ओटीपी तब तक नहीं आएगा जब तक आप ये कैप्चा फिल नहीं कर दोगे। एक कैप्चा आएगा, कोड मांगता है यार, फिल कर दो भाई। शुरू में इधर लिखा है राज्य ए ए ए ए ए ए ए छोटा एफ, फिर 7 लिखा है, फिर लिखा है छोटा ए, फिर लिखा है हमारे पास 2। बिल्कुल रॉ कर रहा हूं, बिल्कुल जितना टाइम तुम्हें लगता है उतना ही करके बता रहा हूं। सबमिट कर दिया। चलो जी, अब मेरे पास ओटीपी आ जाएगा। अब मैं अपना फोन निकालता हूं और बाद जे ओटीपी देखता हूं क्या भेजा है आईसीआई ने। हम्म, चलो जी भेज दिया जी, मेरे पास आ गया। तो अब मैं ये ओटीपी यहां पर एंटर करूंगा, यहां पर ओटीपी एंटर करूंगा। तो ओटीपी एंटर करते हुए आप मुझे देख सकते हो।
चलो जी कर दिया, और फिर इसको वैलिडेट करूंगा। वैलिडेट हो गया, यस, सबमिट नाउ पे कर देना। कोई दिक्कत हो तो साथ वाले ऑप्शन पे ओके करते रहो। सारी कहानी मैंने आपको बता रखी है, बस ये इंफॉर्मेशन आ जाएगी आपके पास। आ गई है जी, ओके रिपोर्ट है। इसके बाद आपके पास ऑटोमेटिकली खुलेगा, ये सब खुलता है। ये कोर्स के लिए अप्लाई करना है, यहां पर क्लिक कर दो। एग्जाम फंक्शन के लिए अभी नहीं करना। ध्यान रखना है एक बात का, ये चीज आपके पास आपकी लिखी होगी, इस चीज को बहुत ध्यान से देखने की जरूरत है। ये आपका आईडी पासवर्ड है एसएसबी पोर्टल का। और फिर click on the form of transaction, इस पे टिक कर दूंगा, फॉर्म आ जाएगा मेरा ट्रांजैक्शन के लिए। इसके लिए मुझे क्या करना है, अभी मैं कोर्स में रजिस्टर कराने के लिए आया हूं, तो कोर्स लिखूंगा apply for the foundation course. यहां लिखा है डायरेक्ट एंट्री, जो ग्रेजुएट हो जाते हैं उनकी डायरेक्ट एंट्री होती है, लेकिन मैं यहां फाउंडेशन कोर्स पे आऊंगा, जिसके लिए मैं आपको बेसिकली बता रहा हूं। ये फिर से इंफॉर्मेशन गोल गोल घूम रहा है, प्लीज वेट प्लीज वेट कर रहा है, लेकिन हम वेट कर लेंगे थोड़ा सा, क्या दिक्कत है, लाइव चल रहा है भाई, बढ़िया। चलो जी, ये सारी चीजें आ गई हैं, ओके रिपोर्ट है मेरे पास। अब मुझे कुछ चीजें दोबारा से भरने की जरूरत है। जहां जहां पे इधर स्टार लगा हो ना, उसको भरना बहुत जरूरी है। जैसे कि देखो सैल्यूटेशन स्टार है आपकी भरी हुई है, ये फुल नेम पे स्टार है, जो जो स्टार है हर जगह, और इसमें तो ऑटोमेटिकली आपको भरा भरा मिल जाएगा क्योंकि आप प्रीवियस स्टेप से आए हो। हाँ जा, अब देखो मैरिटल स्टेटस, शादीशुदा हो या नहीं हो, अनमैरिड कर दिया। चलो जी, यहां पर स्टार था। अब क्या आप स्टाफ वार्ड को जानते हो, किसी एम्प्लॉय आईसीआई के बंदे को, इसको नो करना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद आपका एड्रेस, एड्रेस भरना है कॉरेस्पॉन्डेंस वाला, मतलब ऐसा एड्रेस जहां पर आप चाहते हो कि आपकी बुक्स की डिलीवरी भी हो जाए और जो भी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट अगर आप सब्सक्राइब करोगे इसके स्टूडेंट जर्नल के लिए तो वो भी आपके घर पे आ जाए, वो वाला एड्रेस डालना, ठीक है जी। यहां पर मान लो मैं एड्रेस कुछ भी डाल देता हूं अभी, वन टू थ्री फोर फाइव, और आ, इसमें लिख देता हूं मुंबई, ठीक है जी, ओके। ज्यादा लाइन नहीं भर रहा, सिर्फ जितना भरना है। कंट्री कौन सी है, सबसे टॉप पे मिलेगी इंडिया, नीचे तक मत जाना। स्टेट मैंने अभी के लिए आपको पता ही है कि हम कर रहे हैं, दिल्ली डाल दिया। डिस्ट्रिक्ट कौन सी डाल दी, कुछ भी डाल दी, नॉर्थ दिल्ली। ये तो एड्रेस तुम्हें पता ही है कि तुम्हारे घर का क्या है। मैं यहाँ कुछ भी डाल देता हूँ, और double one zero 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 one pin code मैंने डाल दिया। ओके रिपोर्ट, जो स्टार वाली चीज थी वो भर दी, और बाकी भरो या मत भरो। अब नीचे बोलेगा परमानेंट एड्रेस क्या है। अगर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यहां यस कर दो, ऑटोमेटिकली सब कुछ अपने आप फिल हो जाएगा। ये होता क्या है, परमानेंट एड्रेस वो होता है जहां जिस नाम जिस एड्रेस पे आपका आधार कार्ड है, ठीक है ना, वो होता है। और कॉरेस्पॉन्डेंस हो सकता है कि तुम किसी दूसरी सिटी में रह, सिटी में रह रहे हो या दूसरे स्टेट में रह रहे हो, रिश्तेदारों के पास हो, पढ़ने कहीं हो रहा हो, ऐसा कुछ हो सकता है। चलो जी कोई बात नहीं, इसको भर दिया सीधा। कैटेगरी अपनी मेंशन कर दो, राज्य जनरल मेंशन कर दिया, इंडियन हो गया। अपनी एनुअल इनकम बताना चाहते हो पेरेंट्स की तो बता दो, वरना रहने दो, कोई यहां पर कोई भी आपसे मतलब जबरदस्ती नहीं है, स्टार नहीं है, इसलिए इसको सेव एंड नेक्स्ट कर दोगे आप, समझ रहे हो, सेव एंड नेक्स्ट कर दोगे तो आपके पास कोई गलती होगी तो लिखा आ जाएगा, यहां लिखा है father mother name in personal detail आपने नहीं भरा है, तो हाँ एक्सेप्ट ही नहीं करेगा जब तक आपने कुछ छोड़ दिया होगा तो एक्सेप्ट ही नहीं करेगा। मैं यहां लिख देता हूं, चलो जी ठीक है जी, लिख दिया मैंने, और इधर लिख दो जी, चलो जी इधर लिख दिया, सॉर्टेड है। अब ठीक है, अब इसको आगे प्रोसीड कर देते हैं दोस्तों। ये आपका आगे जान दो, जान दो जी भाई, डेटा सेव्ड सक्सेसफुली हो गया। अब देखो आपने अपनी पर्सनल डिटेल भरी थी, ये खुल गया था। क्वालिफिकेशन डिटेल की बारी आ गई अब आपकी। क्वालिफिकेशन में आप ध्यान रखना, मैंडेटरी है दसवीं क्लास, दसवीं क्लास से नीचे का बच्चा अप्लाई नहीं कर सकता, तो स्टार लगा हुआ है। दसवीं क्लास में आपका रोल नंबर क्या था, कौन से बोर्ड से आपने किया है, मंथ कौन सा था, ईयर कौन सा था जब आपका रिजल्ट आया, मार्कशीट में लिखा होता है, आपको याद नहीं होगा, ठीक है। आप पास हो गए हो या रिजल्ट अवेटेड है, मार्क्स कितने आए हैं आपके और मैक्सिमम मार्क्स कितने थे, मान लो 600 थे, आपके 400 आ गए या 400 लिख दो, अपने आप परसेंटेज कैलकुलेट करके यहां पर आ जाएगी। अगर आपकी परसेंटेज नहीं थी, सीजीपीए थी, तो वो यहां लिख दो। और सबसे बड़ी बात देखो, साइड में जाओगे, यहां पर क्लिक करना है आपको अपलोड करने के लिए, यहां क्लिक करोगे तो फिर आप जहां से ब्राउज कर रहे हो, डेस्कटॉप से या साइबर कैफे वाले भैया से, उन्होंने जहां भी सेव कर रखा होगा, आप यहां अपलोड कर देना। पीडीएफ फाइल अपलोड हो जाएगी, जेपीईजी जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड हो जाएगा, लेस देन वन एमबी इसका साइज होना चाहिए। ऐसे ही आप बारहवीं क्लास का डॉक्यूमेंट अपना अपलोड कर दोगे, ठीक है, जो भी आपके पास डिटेल है। अगर किसी किसी बच्चे के पास ट्वेल्थ क्लास नहीं होती, वो बारहवीं की क्लास के बराबर की डिग्री होती है, वो डिप्लोमा होता है, तो वो यहाँ अपना भर सकता है। तो दोस्तों आपका कौन सा रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन यस माना जाएगा आपका तब जब आपका ट्वेल्थ की मार्कशीट नहीं होगी। यानी क्या होता है ये, देखो जी, आपने ट्वेल्थ के पेपर दे दिए, ये फाउंडेशन के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है, आपके रजिस्ट्रेशन को प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन बोला जाएगा। दसवीं में हो, ग्यारहवीं में हो, किसी भी क्लास में हो, अगर ट्वेल्थ का रिजल्ट नहीं आया ना, मतलब आपके पास मार्कशीट अवेलेबल नहीं है, तो आपका प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन माना जाता है। आप जब रिजल्ट आ जाएगा फिर से लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल देना अपने एसएसपी पोर्टल पे, तो फिर आपको यहां पर अपडेट करने के लिए मिल जाएगा। अभी तक आपका प्रोविजनल ही रहेगा, मैंने तो ऐसे ही छोड़ा हुआ, आपका यहां पर वाई लिखा आएगा, यस लिखा आएगा। फिर अगर अंडर ग्रेजुएशन की कोई क्वालिफिकेशन है वो यहां भर सकते हो। और मीडियम ऑफ स्टडी क्या करना है, इंग्लिश या हिंदी, इंग्लिश भर देना। जो बच्चा हिंदी भरेगा उसको पता होना चाहिए कि अकाउंटेंसी का पेपर तो इंग्लिश में ही आता है, चाहे तुम हिंदी भी भर दो कोई दिक्कत नहीं है। फिर सेव एंड नेक्स्ट करोगे, यहां मैंने पूरी इंफॉर्मेशन नहीं भरी है अभी, क्लास दसवीं का डेटा मिस हो गया है क्योंकि ऑब्वियसली अभी मुझे याद नहीं है, तुम्हारा तो तुम्हें याद ही होगा। तो आप देख पाओगे कि आप पेमेंट पे चले जाओगे। जब तुम पेमेंट डिटेल पे जाओगे ना दोस्तों, तो पेमेंट यहां मैं करके तो नहीं दिखा रहा, लेकिन आपको ये बता देता हूं, पेमेंट डिटेल पे तुम्हारे पास कुछ ऐसा खुल जाएगा।
जब तुम पेमेंट डिटेल पे जाते हो तो सबसे पहला ऑप्शन आपके पास होता है, गुलाबी रंग से बता रहा हूं, कि आप फोटो को अपलोड करोगे। फोटो को अपलोड कहां करोगे? अच्छा, यहां क्लिक करना पड़ेगा। और मैंने बताया है कि आपको फोटो कैसे अपलोड करनी है, क्या साइज होना चाहिए, सब आपको बताया, बैकग्राउंड कैसा होना चाहिए। आपको फिर सिग्नेचर अपलोड करने हैं इधर इस पे क्लिक करके, और फिर डेट ऑफ बर्थ का कोई प्रूफ या फिर स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट। देखो अगर आपके पास डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ है तो अपलोड कर दो, नहीं तो दसवीं क्लास का सर्टिफिकेट जो होता है ना, मार्कशीट या सर्टिफिकेट मर्ज करके भी होता है, वो आपका डेट ऑफ बर्थ प्रूफ है। यानी ऐसा सरकारी सबूत जिस पर आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखी हो उसे डेट ऑफ बर्थ प्रूफ बोलते हैं। यही तीन स्टार है, आगे ये वीजा वीजा का चक्कर है, वो आपसे कोई लेन देन नहीं। जब आप इसको टिक कर दोगे, अप्लाई कर दोगे, फिर पेमेंट का ऑप्शन खुलेगा। और दोस्तों पेमेंट तुम कैसे कर सकते हो ये ध्यान रखना, पेमेंट कहां से करोगे, क्या करोगे, पेमेंट के तुम्हारे पास ऑप्शन होंगे। उधर लिखा होगा पेटीएम, पेटीएम से भी पेमेंट कर सकते हो आप, डेबिट या क्रेडिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हो, ठीक है ना। डेबिट मतलब एटीएम कार्ड। जब तुम पेमेंट कर दोगे तो तुम्हारे पास मेल आएगा, जैसे शुरू में ओटीपी का भी आया था ना आपके पास फोन पे, लेकिन मेल पे तुम्हारे पासवर्ड आता है, एसएसपी का पोर्टल का पासवर्ड आपके मेल पे आता है। मेल आएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन ओके है या कैंसिल है। कैंसिल है तो फिर दोबारा से उसको करो, और अगर ओके हो गया तो it is good. लेकिन ज्यादातर बच्चों के साथ भसूड़ी हो जाती है, वो कहां फंस जाते हैं, कहते हैं सर मेल आ गया कैंसिल का, और कैंसिल का मेल आ गया लेकिन पेमेंट तो कट गई। जब पेमेंट कट जाती है तो आईसीआई वाले दो से तीन दिन के अंदर आपकी पेमेंट वापस कर देते हैं, लेकिन ये सिर्फ बोलते हैं, दस दिन भी लग जाते हैं पेमेंट वापस करने में, तो दो हफ्ते तक रुकना चाहिए मैक्स टू मैक्स, ठीक है, इस बात को समझो। जब तुम्हारी रजिस्ट्रेशन कंफर्मेशन हो जाएगी तो फिर से आप एसएसबी पोर्टल पर आओगे, बुक के लिए ऑर्डर करोगे, बुक वो कूपन कोड आएगा आपके पास मेल पे, उसके बाद आप बुक के लिए ऑर्डर करोगे, बुक फ्री ऑफ कॉस्ट है। पेमेंट कितनी करनी होगी दोस्तों, नौ हजार रुपए की CA Foundation की पेमेंट है, ध्यान रखना। अब इसके अलावा सब्सक्रिप्शन वाला ऑप्शन लिखा होगा, आप उस पर क्लिक करोगे, मैं बताता हूं, सब्सक्रिप्शन वाला ऑप्शन मिलेगा तो चार सौ रुपए और आपको एक्स्ट्रा पेमेंट करने पड़ेंगे। ये सब्सक्रिप्शन किस चीज का होता है, स्टूडेंट जर्नल का। अगर स्टूडेंट जर्नल मतलब आईसीआई ना हर महीने एक न्यूज छापती रहती है, आपके कोर्स से रिलेटेड भी हो सकती है और शायद ना भी हो, सीए को बस जाननी जरूरी है। वो ऑनलाइन फ्री अवेलेबल होती है, ऑनलाइन आप आईसीआई की वेबसाइट पे देख सकते हो। आप कमेंट सेक्शन में बोलोगे कहां दिखती है तो मैं बता दूंगा, ठीक है। आप बोलोगे सर नाइनटी फोर हंड्रेड पे करने हैं, नाइन थाउजेंड, नाइन थाउजेंड पे करने हैं, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ओके रिपोर्ट, ठीक है। दस से पंद्रह दिन के अंदर बुक आ जाती है, वैसे वो बोले कितने दिन में भी पंद्रह दिन लग जाते हैं, लेकिन आपको बुक ऑर्डर करनी पड़ेगी, यहां से बुक नहीं आएगी, आपके पास मेल आएगा, मेल के अंदर कूपन कोड होगा, बुक ऑर्डर करनी पड़ेगी। आप बोलोगे सर बुक ऑर्डर कैसे करते हैं ये बताओ, तो दोस्तों अगर आप बोलोगे कमेंट सेक्शन में सर बुक ऑर्डर कैसे करते हैं ये बता देंगे। लेकिन दोस्तों अगर आपने बुक ऑर्डर कर दी है और आपकी बुक नहीं आई है तो ध्यान रखना इस फोन नंबर पे आप कनेक्ट कर सकते हो कि मेरी बुक क्यों नहीं आई है। ये आईसीआई का नंबर है भैया, वायरल भी कर सकते हो इसको भैया, इससे पूछो मेरी बुक अभी तक नहीं आई है भाई, मैंने ऑर्डर किया हुआ, पेमेंट करी हुई है, क्या चक्कर है? सारी कहानी आप यहां सेट कर सकते हो। और ca foundation के अपने एग्जाम की तैयारी को बनाए रखना। आपको पता होना चाहिए कि जब तुम ca foundation का पेपर देने जाते हो तो आपके चार पेपर होते हैं। पहला पेपर अकाउंट्स का, दूसरा पेपर लॉ का, दोनों थ्योरेटिकल पेपर हैं। दोनों पेपर आपके तीन तीन घंटे के होते हैं। आपको पंद्रह मिनट का रीडिंग टाइम भी मिलता है जब ये पेपर देते हो, है ना, एक्स्ट्रा टाइम मिलता है पंद्रह मिनट का क्वेश्चन पेपर रीड करने का। उसके बाद पेपर थ्री क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है जो मैथ्स की तरह होता है। पेपर फोर इकोनॉमिक्स का है। तो पेपर थ्री फोर दो दो घंटे के पेपर है। यहां पर आपको सौ क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ते हैं, सारे एमसीक्यू टाइप होते हैं, नेगेटिव मार्किंग भी है। एक क्वेश्चन सही करोगे एक नंबर मिलेगा, गलत कर दोगे तो 0.25 नंबर कट जाएंगे। अटेम्प्ट नहीं करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, कुछ नहीं होगा, ना मिलेगा ना कटेगा। और अगर आईसीआई ने गलती से, वैसे होता नहीं है ऐसे जनरली, कोई गलत क्वेश्चन दे दिया अपने क्वेश्चन पेपर में तो आपको उसके ग्रेस मार्क्स दे देती है, आपको मिल जाते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको लगता है कि हाँ यार मेरा ये वाला डाउट क्लियर नहीं हुआ, वो वाला डाउट क्लियर नहीं हुआ, तो छोटी मोटी बातें जो आप चाहते हो कि मैं एक दूसरी वीडियो बनाऊं, आप कमेंट करोगे तो ऑब्वियसली मैं बनाऊंगा। आपकी जहां प्रॉब्लम है, लेकिन जहां तक हो सका मैंने इसको आपके सामने सॉर्ट करने की पूरी पूरी कोशिश करी है। बस मैं चाहता क्या हूं, आपको पता है, दुनिया को पता है कि आपका और मेरा जो रिश्ता है, अब इसके पूरे इंडिया में चर्चे हैं, पूरे भारत के अंदर दोस्तों चर्चे हैं लव सर और उनके स्टूडेंट्स की बॉन्ड के। तो मेरी तरफ से दोस्तों आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लोगों के दिल में एक ही बात होनी चाहिए, जय हिंद जय सीए। इसकी तुम पढ़ाई कर रहे हो, ये एक सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन होना चाहिए तुम्हारे पास हमेशा। तो आज फिर इतना ही। Love you everyone, bye bye, take care, tata, जय हिंद जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।